Hello friends, welcome to JANI TALKS। तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Steno Typist का पेपर, जिसका जो Post code था वो था 907, जिसका जो एग्ज़ाम है वो आज इवनिंग शिफ्ट में हुआ है। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। पहला जो प्रश्न है दोस्तों वो है, आपको बताना है father of local self government in India is, Bharat में स्थानिक स्वशासन के जनक कौन है? तो दोस्तों भारत में जो स्थानीय स्वशासन के जो जनक कहे जाते हैं वो कहे जाते हैं लॉर्ड रिपन। तो इसका ऑप्शन जो डी है वो सही हो जाएगा, लॉर्ड रिपन। अगला जो प्रश्न है, in which year regulating act was passed, किस वर्ष नियमन अधिनियम पारित हुआ था? तो दोस्तों नियमन अधिनियम यानी कि रेगुलेटिंग एक्ट जो था वो पास हुआ था 1773 में। तो इसका ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा और इसके तहत ही कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना भी करी गई थी। अगला प्रश्न है, there are no politics devoid of religion is stated by, कोई भी राजनीति धर्मविहीन नहीं है इन्होंने कहा था। तो ये कहा था महात्मा गांधी के द्वारा। तो इसका ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, महात्मा गांधी के द्वारा ऐसा कहा गया था। अगला जो प्रश्न है, who is the official head of the state, राज्य का आधिकारिक अध्यक्ष कौन होता है? तो दोस्तों राज्य का जो आधिकारिक अध्यक्ष होता है वो होता है आपका राज्यपाल। तो इसका ऑप्शन जो सी है वो सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, भारतीय संविधान का खाका किसने तैयार किया, यानी कि who has framed the constitution of India. तो दोस्तों ये तैयार किया था संविधान सभा के द्वारा। इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। संविधान सभा ने संविधान को लागू किया था 26 जनवरी 1950 को। अगला जो प्रश्न है, the constitution of India borrowed the idea of directive principle of state policy from, तो राज्य के जो नीति निर्देशक तत्व के सिद्धांत हैं दोस्तों वो लिए गए हैं आयरलैंड से। तो इसका ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, आयरलैंड देश से लिए गए हैं डायरेक्टिव प्रिंसिपल। अगला जो प्रश्न है, who wrote the book plan economy for India, तो प्लान इकोनॉमी फॉर इंडिया जो पुस्तक लिखी है दोस्तों ये लिखी है एम विश्वेश्वरैया के द्वारा। ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। उनकी पुस्तक में ही दोस्तों 1934 में यह पुस्तक प्रकाशित हुई थी और भारत के लिए दस वर्षीय दस वर्षीय या फिर पंद्रह वर्षीय दोस्तों मुझे याद नहीं है, दस वर्षीय या फिर पंद्रह वर्षीय जो प्लान था वो तैयार किया था इन्होंने एम विश्वेश्वरैया ने। अगला जो प्रश्न है, fresh evaluation of every item of expenditure from the very beginning of each financial year is called. तो दोस्तों प्रत्येक वित्तीय वर्ष के शुरू में ही व्यय की प्रत्येक मद का ताज़ा आकलन जो कहलाता है वो कहलाता है शून्य आधारित बजट। तो इसका ऑप्शन जो डी है वो सही हो जाएगा, जीरो बेस बजटिंग। और दोस्तों ये जो जीरो बेस बजटिंग है ये है यूएस से लिया गया है। इसके जो जनक कहे जाते हैं वो पीटर पायर को कहा जाता है। अगला जो प्रश्न है, who is responsible for the collection and publication of monetary and financial information. तो दोस्तों मॉनेटरी पॉलिसी का जो इसके लिए जो उत्तरदायी है वो है आपका आरबीआई, तो इसका ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। अगला जो प्रश्न है, the Gandhian economy was based on the principle of. Gandhian अर्थव्यवस्था जो थी दोस्तों वह ट्रस्टीशिप पर आधारित थी। ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, ट्रस्टीशिप यानी कि न्यासिता। अगला जो प्रश्न है, the employment guarantee scheme was first started in. तो दोस्तों गारंटी रोजगार गारंटी योजना का प्रारंभ जो हुआ था वो हुआ था आपके महाराष्ट्र राज्य में। ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, महाराष्ट्र। अगला प्रश्न है, the purpose of World Bank is to. विश्व बैंक का उद्देश्य है। तो दोस्तों वर्ल्ड बैंक का जो उद्देश्य है दोस्तों वो है give internal loan international loan for development purpose. तो विकास हेतु अंतर्राष्ट्रीय ऋण देना इसका जो ऑब्जेक्टिव है, मेन ऑब्जेक्टिव है वर्ल्ड बैंक का। अगला जो प्रश्न है, नबार्ड इज एन। दोस्तों वैसे तो नबार्ड एक बैंक है, लेकिन यह एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है जो हो जो हो छोटे छोटे उद्यमी वगैरह होते हैं उनको लोन वगैरह कृषि ऋण प्रदान करता है। और दोस्तों नबार्ड की स्थापना उन्नीस सौ बासी में करी गई थी। अगला जो प्रश्न है दोस्तों वो है, Kumbh at Nashik is held on the bank of which river. तो नासिक में कुंभ किस नदी के किनारे होता है? तो दोस्तों ये लगता है गोदावरी नदी के किनारे, तो इसका ऑप्शन ये जो है वो सही हो जाएगा, गोदावरी। अगला प्रश्न है, human development report for each year at global level is published by. तो दोस्तों वैश्विक स्तर पर जो हो आपकी ह्यूमन ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट है यह यूएनडीपी के द्वारा जारी करी जाती है, तो इसका ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम। अगला जो प्रश्न है, who declare the credit policy of India. भारतीय साख नीति की घोषणा कौन करता है? तो दोस्तों मॉनेटरी पॉलिसी और क्रेडिट पॉलिसी की जो घोषणा करता है वो आरबीआई के द्वारा करता है। और दोस्तों जो सेबी है, सेबी का आपने नाम सुना होगा, इसकी स्थापना 1988 में करी गई थी। अगला जो प्रश्न है, इरडा इज ए। तो दोस्तों इरडा क्या है? दोस्तों इरडा जो है वो एक स्टैचुरी बॉडी है, तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, वैधानिक निकाय है। और दोस्तों ये जो इंश्योरेंस वगैरह के सेक्टर है उस पर निगरानी रखता है इरडा जो है, और इसकी स्थापना 2000 में करी गई थी। अगला प्रश्न है, where is currency printing press located in MP. तो मध्य प्रदेश में मुद्रा मुद्रा मुद्रणालय कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों ये है आपके देवास में, ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, which is not a member of ASEAN. निम्न में से कौन एशियान का सदस्य नहीं है? तो दोस्तों जो हमारा भारत देश है वो एशियान का सदस्य नहीं है। आप कमेंट करके बता दीजिए जो एशियान है वो कितने देशों का समूह है। अगला प्रश्न है, which is not the source of revenue of central government. तो दोस्तों एग्रीकल्चर इनकम टैक्स जो है यह सेंट्रल गवर्नमेंट रेवेन्यू का सोर्स नहीं है, तो इसका ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा। बाकी इनकम टैक्स, कॉर्पोरेट टैक्स और एक्साइज ड्यूटी जो है ये सेंट्रल गवर्नमेंट के रिसोर्सेज हैं, रेवेन्यू के रिसोर्स हैं। अगला जो प्रश्न है, Norman Norman Borlaug regarded as the father of green revolution in India is from. तो दोस्तों जो नॉर, नॉर्मन बोरलॉग हैं इनको हरित क्रांति का जनक कहा जाता है और दोस्तों ये है यूएस से थे, तो इसका ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा। और वैसे भारत में हरित क्रांति के जनक स्वामीनाथन को कहा जाता है, एम एस स्वामीनाथन को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, on the twenty first June the daily sorry the day light is seen at the north pole for. तो दोस्तों 21 जून को उत्तर ध्रुव पर 24 घंटे के लिए दीप्ति काल रहता है, तो इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा, 24 घंटे। अगला प्रश्न है, one degree of longitude on the equator is equal to a distance of. तो दोस्तों ये है जो दूरी होती है दोस्तों वो होती है 69 माइल्स की, तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। और किलोमीटर में बात करें तो 111 किलोमीटर। अगला प्रश्न है, in the desert the amount of rainfall per annum is less than. तो दोस्तों ये है चार सेंटीमीटर से भी कम की वर्षा होती है, तो इसका ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, चार सेंटीमीटर। अगला जो प्रश्न है, the most abundant element in the earth crust is. तो दोस्तों भूपट्टी में सबसे प्रचुर मात्रा में जो तत्व पाया जाता है वो है आपका ऑक्सीजन 46% पाई जाती है, उसके बाद एल्यूमिनियम का स्थान आता है। अगला प्रश्न है, what type of volcano is Vesuvius. तो विसुवियस जो ज्वालामुखी है दोस्तों ये है एक प्रकार का एक्टिव वोल्केनो है, तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। आपने कमेंट करके बताना है जो विसुवियस ज्वालामुखी है वो कौन से देश में है। अगला प्रश्न है, which are not pastoral nomads. तो आपको बताना है इनमें से कौन पशुचारी यायावर नहीं है। तो दोस्तों जो पिंगमी है ये है पशुचारी यायावर नहीं है, तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। और दोस्तों पिग्मी जनजाति जो है ये है अफ्रीका में पाई जाती है और मसाई जो है ये केन्या में पाई जाती है। अगला जो प्रश्न है, which is the greatest archipelago on the globe. तो विश्व का सबसे बड़ा जो द्वीप समूह है दोस्तों वो है आपका इंडोनेशिया, तो इसका ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, इंडोनेशिया जो है सबसे बड़ा आपका द्वीप समूह है। अगला प्रश्न है, मास्ट्रिक्ट इज इन. तो मैस्ट्रिक क्या है दोस्तों, सॉरी मैस्ट्रिक्ट आपको बताना है कौन से देश में है। दोस्तों ये है आपके नीदरलैंड में, जिसका पुराना नाम था हॉलैंड, तो इसका ऑप्शन ये जो है वो सही हो जाएगा। जो मैस्ट्रिक है ये जो है आपका हॉलैंड में है, इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, Mount Everest is located in. तो माउंट एवरेस्ट स्थित है, तो दोस्तों माउंट एवरेस्ट जो है ये है नेपाल में, इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा और नेपाल में इसे सागर माथा के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, which is the largest producer of sugar in the world. विश्व में चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। तो दोस्तों वैसे तो ब्राज़ील सबसे ज़्यादा चीनी उत्पादित करता है, लेकिन जो क्यूबा है इसको शुगर बॉल बॉल ऑफ के नाम से शुगर शुगर बॉल के नाम से जाना जाता है, तो इसका ऑप्शन सी हो जाएगा मेरे हिसाब से। अगला प्रश्न है, Aswan dam is built in. Aswan बांध डैश डैश में निर्मित है। दोस्तों आसमान बांध जो है ये है आपका है मिस्र में, ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा और ये है नील नदी पर बना है। अगला प्रश्न है, capital of Vietnam is. Vietnam की राजधानी है। तो दोस्तों वियतनाम की जो राजधानी है वो है हनोई, तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, हनोई। अगला प्रश्न है, which country is known as the land of thousand river.
लैंड ऑफ थाउजेंड रिवर के नाम से दोस्तों फिनलैंड को जाना जाता है। थाउजेंड ऑफ लेक्स और थाउजेंड ऑफ रिवर के नाम से फिनलैंड को जाना जाता है। अगला प्रश्न है, which river joins Ganga at Allahabad. तो दोस्तों इलाहाबाद में गंगा के साथ यमुना नदी जुड़ती है, तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, यमुना प्रयाग में मिलती है। अगला प्रश्न है, the widest gap across the Western Ghat is. तो पश्चिमी घाटों में सबसे बड़ा जो अंतराल है दोस्तों वो है आपके पाल घाट, तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, पाल घाट में। अगला जो प्रश्न है, at which place you will find the maximum sunlight in December. तो दोस्तों दिसंबर में जो अधिकतम सूर्य प्रकाश प्राप्त होगा वो होगा आपका कन्याकुमारी में, तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, क्योंकि यह इक्वेटर के नज़दीक है कन्याकुमारी। अगला प्रश्न है, which soil is very hard to cultivate. तो दोस्तों जो हो रेतीली मिट्टी होती है, सैंडी मृदा, वो हो कृषि करने के लिए बहुत सख्त होती है, इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है दोस्तों, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए। अगला प्रश्न है, the largest food crop of India is. तो दोस्तों भारत की सबसे बड़ी जो खाद्य फसल है वो है आपकी चावल, तो इसका ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, in which state are uranium deposits found. दोस्तों किस राज्य में यूरेनियम निक्षेप पाए जाते हैं? तो वैसे सबसे ज़्यादा दोस्तों पाए जाते हैं आपके आंध्र प्रदेश में, आंध्र प्रदेश के जद्दूगोड़ा में। लेकिन दोस्तों बात करें तो राजस्थान में भी यूरेनियम पाया जाता है और आपके जो बिहार है, सॉरी झारखंड है, झारखंड के सिंहभूम वगैरह में पाए जाते हैं। तो दोस्तों Answer key के हिसाब से देख लेंगे इसका आंसर क्या रहेगा। अगला प्रश्न है, Neyveli thermal power plant is fed by. Neyveli तापीय जो शक्ति संयंत्र है वो डैश डैश द्वारा पोषित है। तो दोस्तों ये जो पोषित है वो आपका, ये आपका है टर्शियरी कोयल, तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। तृतीय कोयला वैसे जो लिग्नाइट कोयला है उसके द्वारा इसको संचालित किया जाता है, उससे इसका कार्य चलता है। अगला जो प्रश्न है दोस्तों, which is which is a non ferrous metal. निम्न में से कौन अलौह धातु है? Which is a non ferrous non ferrous metal है। तो दोस्तों इसके जो नॉन फेरस मेटल हो जाएगी वो आपका लोहा हो जाएगा, आयरन हो जाएगा। अगला प्रश्न है, Galvanised iron sheets have a coating of. तो दोस्तों गैल्वनीकृत लोहे की पट्टी पर जिंक का लेपन होता है, ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, जिंक। अगला प्रश्न है, deep blue colour is imparted to glass by the presence of. तो दोस्तों डैश डैश की उपस्थिति के द्वारा कांच को गहरा नीला रंग प्रदान किया जाता है, तो यह है कोबाल्ट ऑक्साइड की उपस्थिति में, ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, the tooth with three root is. तो दोस्तों तीन मूल वाला दांत है, तो दोस्तों तीन मूल वाला जो दांत है वो है आपका मोलर यानी कि चवर्णक, तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, मोलर। अगला जो प्रश्न है, How much blood does an average adult have in the body. तो एक औसत व्यक्ति के शरीर में पाँच से छः लीटर रक्त मौजूद होता है, तो इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, फाइव टू सिक्स लीटर। अगला प्रश्न है, S A node of mammalian heart is known as. तो दोस्तों इसको कहा जाता है पेसमेकर, नॉर्मल पेसमेकर। तो इसका ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, पेसमेकर। अगला जो प्रश्न है, how many bones are there in human body. मानव शरीर में कितनी हड्डियां होती हैं? तो दोस्तों ये होती हैं आपकी दो सौ छः। आपने कमेंट करके बताना है नवजात शिशु में कितनी हड्डियां पाई जाती हैं। अगला प्रश्न है, insulin is given to people suffering from which disease. तो दोस्तों जो इंसुलिन है यह डायबिटीज़ से जो ग्रसित लोग होते हैं, मधुमेह, तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, उनको दिया जाता है। अगला प्रश्न है, which does not contain minerals. निम्न में से किसमें खनिज नहीं होता है? तो दोस्तों सब्जियां, फल और दुग्ध इन सभी में खनिज पाया जाता है, लेकिन गुड़ में नहीं पाया जाता। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, cow milk is a rich source of. तो दोस्तों काउ का जो मिल्क है वैसे विटामिन ए भी पाया जाता है, बी भी पाया जाता है, लेकिन दोस्तों जो विटामिन बी वन है यानी कि जो थायमीन है जिसका नाम बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है, तो इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, when ice melts into water it's, जब पानी जो बर्फ़ है पानी में पिघलती है तो दोस्तों उसका जो उसका जो वॉल्यूम है दोस्तों वो जो होता है वो हो घटता है, तो इसका ऑप्शन जो सी है वो सही हो जाएगा, आयतन घटता है। अगला प्रश्न है, एसिड रेन कॉज। तो अम्ल वर्षा कारक हो सकती है। दोस्तों अम्ल वर्षा जो है वो भवनों को नुकसान पहुंचाती है, फसल तथा पेड़ों के विनाश के लिए भी जिम्मेवार है और मछलियों के विनाश के लिए भी, तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, ये है सभी। अगला प्रश्न है, a healthy man consumes maximum calorie while playing. तो दोस्तों जब कोई व्यक्ति मैक्सिमम जो मैक्सिमम कैलोरी कंज्यूम करेगा जब वह फुटबॉल खेलेगा, तो इसका ऑप्शन जो सी है वो सही हो जाएगा, क्योंकि फुटबॉल में रनिंग काफ़ी ज़्यादा होती है। अगला प्रश्न है, water has maximum density at dash dash पर पानी का घनत्व सबसे अधिक होता है। तो दोस्तों ये होता है आपके फोर डिग्री सेल्सियस पर, ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, apiculture is the process of rearing of. तो दोस्तों apiculture is the process of rearing of honey bees, तो इसका ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। आपको बताना है जो रेशम कीट पालन को क्या कहा जाता है। अगला प्रश्न है, the fastest growing plant in the world is. सबसे तेज उगने वाला जो पादप है दोस्तों वो है बैम्बू, बांस, तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, बांस जो है वो सबसे तेज उगने वाला पादप है। अगला जो प्रश्न है, which is the richest source of calcium. निम्न में से क्या कैल्शियम का प्रचुर स्रोत है? तो दोस्तों इन ऑप्शन में से जो सबसे प्रचुर स्रोत है कैल्शियम का वो है रागी, तो इसका ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, रागी। अगला प्रश्न है, stainless steel usually contains about fourteen percent और मोर ऑफ। स्टेनलेस स्टील में सामान्यतः लगभग चौदह परसेंट या उससे अधिक पाया जाता है। दोस्तों बारह से चौदह परसेंट उसमें क्रोमियम होता है। ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, क्रोमियम। अगला प्रश्न है, which is not a chemical change.
आपको बताना है इनमें से कौन सा एक रासायनिक परिवर्तन नहीं है। तो दोस्तों बर्फ का जमना जो है वो एक रासायनिक परिवर्तन नहीं है, तो इसका ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा। ये जो प्रश्न है दोस्तों मैंने करवाए हैं पिछली वीडियो में, अब जो प्रश्न आ रहे हैं वो रिपीटेड प्रश्न है। अगला जो प्रश्न है द फर्स्ट ट्रांसजेनिक क्रॉप इज, प्रथम परजीवी जो फसल है दोस्तों वो है टोबैको, तो इसका ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, टोबैको। अगला जो प्रश्न है the Pandoh dam is located on which river of HP, तो यहाँ से हिमाचल जी के शुरू हो गया है। तो दोस्तों पंडोह डैम जो है दोस्तों वो है आपका ब्यास रिवर पर, तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। मंडी में है पंडोह डैम। अगला जो प्रश्न है the leader of Dhami movement in HP was, तो दोस्तों जो एलटी का एग्जाम हुआ था उसमें मैंने बताया इसका जो नेता थे वो थे भागमल सोठा, ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है the ancient name of Baijnath was, तो एंशियंट नेम जो था बैजनाथ का वो था किरग्राम, तो ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। देवरा जो था ये था आपका जुब्बल का पुराना नाम। अगला प्रश्न है which governor general of India visited Chamba in seventeen sorry eighteen seventy one, तो दोस्तों अठारह सौ इकहत्तर में भारत के गवर्नर जनरल जिन्होंने चंबा की यात्रा की थी तो दोस्तों वो थे लॉर्ड मयो, तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, लॉर्ड मयो। अगला प्रश्न है who led the quit India movement 1942 in Shimla, तो शिमला में 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन की अगुवाई करी थी, तो दोस्तों ये करी गई थी राजकुमारी अमृत कौर के द्वारा, तो इसका ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, अमृत कौर। अगला प्रश्न है Swan river flows through which district of HP, तो स्वान नदी जो है दोस्तों ये बहती है आपके ऊना डिस्ट्रिक्ट में, तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। ये भी मैंने आज की वीडियो में ही बताया और इसे सोरो ऑफ रिवर के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न है in which year did Firoz Shah Tughlaq plunder Nagarkot, तो दोस्तों फिरोज शाह तुगलक ने नगरकोट को जो लूटा था वो लूटा था तेरह सौ पैंसठ ईस्वी में, ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा। और उस समय कांगड़ा का राजा था राजा रूपचंद। अगला प्रश्न है पर्वतीय राजसी राज्य के किस शासक ने औरंगजेब के आदेश की अवज्ञा की थी? दोस्तों ये करी थी चतर सिंह के द्वारा, ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा और यह चंबा का राजा था। अगला प्रश्न है हिमाचल प्रदेश को केंद्र शासित प्रदेश से पूर्ण राज्य का दर्जा किस वर्ष प्राप्त हुआ? तो दोस्तों ये हुआ था 1971 में, तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, 25 जनवरी 1971 को। अगला जो प्रश्न है हिमाचल प्रदेश के किस जिले में चैल क्रिकेट स्टेडियम स्थित है? तो दोस्तों चैल क्रिकेट स्टेडियम जो है वो है आपके सोलन डिस्ट्रिक्ट में। तो दोस्तों इनमें से कोई नहीं, none of the none of these हो जाएगा इसका आंसर, सोलन में है चैल क्रिकेट स्टेडियम। अगला प्रश्न है हिमाचल प्रदेश के किस जिले का क्षेत्रफल सबसे कम है? दोस्तों ये है आपके हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट का, तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट का जो एरिया है वो सबसे कम है, कमेंट करके बताएं कितना है। अगला प्रश्न है which district of HP has the highest literacy rate according to census 2011, तो सबसे अधिक जो साक्षरता दर है वो भी हमीरपुर की है, ऑप्शन डी सही हो जाएगा, हमीरपुर।
अगला प्रश्न है, in which district is Gauri Devi का टिब्बा पीक लोकेटेड? तो दोस्तों गौरी देवी का जो टिब्बा है वो है आपके चंबा में, तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। और एक है देव टिब्बा, वो है दोस्तों आपके कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में। अगला प्रश्न है, Nalwadi fair is mainly associated with which place in HP? तो नलवाड़ी मेला जो है दोस्तों वो मनाया जाता है आपके बिलासपुर में, तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, बिलासपुर। अगला प्रश्न है, सुकेत राशि राज्य का संस्थापक कौन था? तो दोस्तों सुकेत राशि राज्य की स्थापना करी गई थी, वो करी गई थी वीरसेन के द्वारा, इसका ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा। और अजबर सेन के द्वारा मंडी शहर की स्थापना करी गई थी। अगला प्रश्न है, ज्वालामुखी मंदिर में किसने किताबों का अनुवाद फारसी में किया? तो दोस्तों ये प्रश्न भी मैंने आज दिन को ही बताया है, इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, अजुद्दीन खालिद खानी। तो दोस्तों आप एक भी वीडियो मिस मत करिए, क्योंकि दोस्तों हर एक क्वेश्चन एग्जाम जो हर एक वीडियो है Hpssc जो है हर एक वीडियो में कुछ ना कुछ क्वेश्चन रिपीट करता रहता है, तो सभी प्रीवियस ईयर के प्रश्न को देख कर जाएं। अगला प्रश्न है, अहमद शाह द्वारा जलंधर दोआब का गवर्नर किसे नियुक्त किया गया था? तो दोस्तों ये किया गया था आपका घमंडचंद को, तो इसका ऑप्शन जो ए है वो सही हो जाएगा, घमंडचंद ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है दोस्तों वो है, Mandi state association was established by. Mandi state association की स्थापना इनके द्वारा की गई थी। दोस्तों ये करी गई थी स्वामी पूर्णानंद के द्वारा, ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, स्वामी पूर्णानंद। अगला प्रश्न है, marriage by inter familial exchange in HP is known as. तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश में अंतर पारिवारिक विनिमय द्वारा विवाह माना जाता है, तो उसे कहा जाता है बाटा साटा, तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, बाटा साटा। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में काला टॉप वन्य जीव अभ्यारण्य है? तो दोस्तों काला टॉप वन्य जीव अभ्यारण्य जो है वो है आपके चंबा में, तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, चंबा डिस्ट्रिक्ट में है काला टॉप वन्य जीव अभ्यारण्य। अगला प्रश्न है, भारतीय हेरिटेज संस्थान का निर्माण करना किस शहर में प्रस्तावित किया गया है? तो दोस्तों करंट अफेयर के प्रश्न शुरू हो गए हैं और आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं। पार्ट वन हमने डिस्कस कर लिया है 81 क्वेश्चन, और पार्ट टू हम बहुत ही जल्द लाएंगे। आप कमेंट करके बता दीजिए पार्ट टू आपको चाहिए या नहीं। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching, God bless you all.